नमस्कार नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया हैं? तो Fraction and Decimals का Class 7 का Chapter 2 part 4 episode number 09 लेकर आया हूँ। Advance school of math and science mathematics का पहला है डिवीजन ऑफ Fraction। देखो ये डिवीजन वर्ड की ऑपरेशन, जैसे यहाँ पर फाइव बाई फोर है डिवाइडेड टू बाई थ्री है, तो ये डिवाइड को पहले मल्टीप्लाई में बदलना होगा, यानी five by four multiply three by two, यानी पांच तिहाई पंद्रह बटे आठ, seven by eight divided three by two, यानी सेवन बाई एट और यहाँ पर टू बाई थ्री हो जाएगा, ये फोर बार में लगेगा, यानी सेवन बाई ट्वेल्व। इस टाइप से आपको डिवीजन करना पड़ेगा। तो अभी हम देख रहे हैं, व्हाइट कर दूँ, व्हाइट मांग है वो व्हाइट कर देता हूँ, जो मांग है वो सब पूरा होगा। Seven by three divided three by two है, यानी यहाँ सेवन बाई थ्री और ये वाला रेसिप्रोकल हो जाएगा टू बाई थ्री, यानी फोर्टीन बाई नाइन। यानी आप डिवीजन क्रिया को मल्टीप्लीकेशन में करने के लिए क्या कर देते हैं, रेसिप्रोकल कर देते हैं। क्या कर देते हैं, रेसिप्रोकल कर देते हैं। Division of whole number by Fraction, यहाँ होल नंबर ले लीजिए, यहाँ डिवाइड कर दीजिए, यहाँ पर वन बाई थ्री कर दीजिए, यहाँ पाँच, ये मल्टीप्लाई में कन्वर्ट हुआ, यहाँ थ्री बाई वन हो गया, तो पाँच तिहाई कितना हो गया, है ना। यहाँ पंद्रह है, डिवाइडेड टू बाई थ्री कर दिए, यानी पंद्रह का पंद्रह मल्टीप्लाई में हो गया थ्री बाई टू, पंद्रह तिया पैंतालीस, पैंतालीस बटे दो।
इसी ढंग से अगर इस फॉर्म में भी रहेगा तो आराम से कर सकते हैं। यहाँ पर ट्वेंटी थ्री, यहाँ पर डिवाइडेड फोर्टी सिक्स बाई थ्री, यानी यहाँ पर ट्वेंटी थ्री डिवाइड को मल्टीप्लाई में थ्री बाई फोर्टी सिक्स, ये दो बार में कटा, यानी थ्री बाई टू। इसी ढंग से सेवन बाई एट डिवाइडेड यहाँ पर one by seven by four, यानी ये सेवन बाई एट ये उलट जाएगा, ये four by seven, seven seven cut जाएगा टू बार में one by two. Reciprocal of fractional, fraction का रेसिप्रोकल क्या है? जैसा कि हमने बताया ए बाई बी है, इसमें हम क्या से गुना करें ताकि वन हो जाए, यानी ये वाई हो गया, इधर जाएगा तो बी बाई ए, यानी ए बाई बी का रेसिप्रोकल बी बाई ए है, यानी दो बटे तीन का रेसिप्रोकल क्या है तो तीन बटे दो है, पांच बटे दो का रेसिप्रोकल क्या है दो बटे पांच है, सात बटे तीन का रेसिप्रोकल क्या है तीन बटे सात है, चार बटे पांच का रेसिप्रोकल क्या है पांच बटे चार है, तीन बटे पांच का रेसिप्रोकल क्या है पांच बटे तीन है, वन बाई थ्री का रेसिप्रोकल क्या है थ्री बटे रेसिप्रोकल वर्ड सीख गए। डिवीजन ऑफ Fraction, अगर फ्रैक्शनल को कोई होल नंबर से डिवीजन करते हैं, जैसे यहां पर ए बाई बी है, डिवाइड होल नंबर है ना, तो यहाँ होल बाई वन हो गया, यानी ए बाई बी हो गया, ये रेसिप्रोकल हो गया तो वन बाई डब्ल्यू हो गया, यानी answer A by B W. Suppose कीजिए कि यहाँ पर पांच बटे सात है, डिवाइडेड यहाँ थ्री है, तो यहाँ पांच बटे सात, यहाँ पर ई वन बाई थ्री, यानी पांच बटे सतिया इक्कीस। ठीक है जी। यहाँ पर आठ बटे पंद्रह डिवाइडेड यहाँ पर पांच है, तो यहाँ आठ बटे पंद्रह मल्टीप्लाई हम करेंगे वन बाई फाइव, यानी आठ पंद्रह पचे पचहत्तर। ठीक है। आप division of fractional by another fractional, दो फ्रैक्शनल के बीच में कैसे डिवीजन करते हैं? <coughs> तो यहाँ पर <coughs> टू बाई थ्री डिवाइडेड पांच बटे छह है, यहाँ टू बाई थ्री हो गया, ये डिवाइडेड जो है हवा मारे वाला मारा तो जल्दी। कहूँ हलवा। टू बाई थ्री, यहाँ पर छह पाँच हो गया, तीन दूना छह, ये चार बटे पांच हो गया। सात बटे आठ डिवाइडेड यहाँ पर वन बाई अगर फोर है तो सात बटे आठ डिवाइडेड मल्टीप्लाई में four by one, four two जा वन, सेवन बाई टू। इस टाइप से आप इसको आराम से कर देंगे। अब हम लोग को क्वेश्चन करना है, आइए क्वेश्चन की सामना करते हैं। ट्वेल्व डिवाइडेड यहाँ पर थ्री बाई फोर है, यानी twelve multiply four by three, तीन चौको बारह, चार चौको सोलह। यहाँ पर चौदह डिवाइडेड पांच बटे छः, यानी चौदह यहाँ छः बटे पांच, चौदह छह चौरासी, चौरासी बटे पांच। यहाँ पर आठ गुने तीन बटे सात, आठ तिहाई चौबीस बटे सात। यहाँ पर हम लोग हल करेंगे चार, यहाँ पर तीन बटे आठ, चार दूनी आठ, थ्री बाई टू। यहाँ पर हम लोग इसको हल करेंगे थ्री दो तिहाई छः एक सात, सात बटे तीन हो रहा है, डिवाइड ही रहेगा, यानी थ्री यहाँ तीन बटे सात, नौ बटे सात। यहाँ ये पांच है, यहाँ पर इस सतिया इक्कीस चार पच्चीस, पच्चीस बटे सात यानी सात बटे पच्चीस, ये कट जाएगा और सात बटे पांच। Find the reciprocal of each of the following fractional, classify the fraction, proper fraction, improper fraction and whole number. यहां पर सबसे पहले ये तीन बटे सात है तो यह प्रॉपर है, लेकिन जैसे ही रेसिप्रोकल करेंगे तो सात बटे तीन हो जाएगा। यानी पहले से प्रॉपर रहेगा तो रेसिप्रोकल करने से इम्प्रॉपर हो जाएगा। ये पांच बटे आठ है, आठ बटे पांच, ये प्रॉपर है, ये इम्प्रॉपर हो जाएगा। ये नौ बटे सात है, सात बटे नौ, ये पहले से आपका जो है ये इम्प्रॉपर था, ये प्रॉपर हो गया। ये छह बटे पांच है तो यहाँ पांच बटे छह हो जाएगा। यहाँ बारह बटे सात है, तो यहाँ पर सात बटे बारह हो जाएगा, तो ये तुम्हारे पास प्रॉपर हो गया। अगला यहाँ एक बटे आठ है, आठ बटे एक हो गया। अगला है ग्यारह बटे एक हो गया। अब यहाँ से तुमसे पूछ रहा है ना कि क्लासिफाई कीजिए फ्रैक्शनल को कि कौन प्रॉपर है। इसको गौर से देखिए, ऊपर वाला बड़ा है, इम्प्रॉपर हो गया, ये भी वाला इम्प्रॉपर हो गया, ये भी इम्प्रॉपर हो गया, ये आपका प्रॉपर हो गया, ये भी प्रॉपर हो गया, ये होल नंबर हो गया, ये होल नंबर हो गया। बात समझ में आया कि नहीं आया? तो हम लोग देख रहे हैं, ये creators super 30 चैनल को आप देख रहे हैं, जिसको support advance school of math and science कर रहा है एंड सरदार पटेल super 30 कर रहा है। यानी आपको अगर हम बता दें, सरदार पटेल super 30 बहुत लोग के साथ टाई अप हो चुका है, कलिंगा iit ग्रुप के साथ, शारदा ग्रुप के साथ, तो इस टाइप के बहुत ग्रुप के साथ ये टाइप हो चुका है। अब हम लोग बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं। यहाँ seven by three divided two है, तो यहाँ पर seven by three divided two, अगला बार में seven by three one by two, सात बटे छह। अगला यहाँ पर फोर बाई नाइन है, डिवाइडेड को मल्टीप्लाई में कर दिए one by five, four by नौ पचे पैंतालीस। अगला यहाँ पर सोलह बटे तीन है, भागा एक बटे सात है, सोलह बटे इक्कीस। यहाँ पर चार तिहाई बारह, तेरह बटे तीन डिवाइड तीन है, तो तेरह बटे तीन वन बाई तीन, तेरह बटे नौ। अगला तीन दूना छह एक सात, सात बटे दो डिवाइडेड चार है, यानी सात बटे दो वो एक बटे चार हो जाएगा, यानी सात बटे आठ। अगला है सच्चों का अट्ठाईस तीन इकतीस, इकतीस बटे सात भागा सात, यानी इकतीस बटे सात और एक बटे सात, इकतीस बटे उनचास। अगला प्रश्न यहां पर है दो बटे पांच भागा एक बटे है तो उलट जाएगा दो बटे एक, यानी चार बटे पांच। यहाँ चार बटे नौ है, यहाँ हल कर दिए तो तीन बटे दो, तीन तिहाई नौ, दो दूनी चार, यानी दो बटे तीन। यहाँ तीन बटे सात, ये वाला हम लोग हल कर दिए तो सात बटे आठ, ये कट गया तीन बटे आठ।
अगला तुम्हारे पास द्वितीय छह एक सात बटे तीन, ये वाला पांच बटे तीन, सात पचे पैंतीस, पैंतीस बटे नौ, तीन दुना छह एक सात, सात बटे दो, और यहाँ तीन बटे आठ, यहाँ सतिया इक्कीस, आठ दूनी सोलह। यहां पर हम लोग हल करेंगे दो बटे पांच, मल्टीप्लाई दो एक तीन, तीन बटे दो उलट जाएगा तो दो बटे तीन, यहां पर हम लोग का हो जाएगा पांच चार बटे पंद्रह। तो यहां पर पांच तीन आठ एक नौ, नौ बटे पांच और तीन दो पांच, तीन बटे पांच, नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस बटे पच्चीस। अगला है पांच दूनी दस, ग्यारह बटे पांच, यहां पर पांच एक छह यानी पांच बटे छह, पांच से पांच कट गया, ग्यारह बटे छह। तो आप creators super 30 चैनल को आप देख रहे हैं आप, और उसको सपोर्ट में खड़ा है सरदार पटेल super 30। तो अगर हम बात करें ना, तो आप इस चैप्टर को यानी एक्सरसाइज 2.4 को आप लोग अच्छे से बना लेंगे। 2.4 एक्सरसाइज को बनाना है, समझ में आया? 2.4 एक्सरसाइज को अच्छे से बनाना है। मुझे क्वेश्चन पूछने की आदत है, अब मैं क्वेश्चन एक और पूछूंगा यहां पर। तो आपके पास क्वेश्चन ये है कि आपके पास माचिस की तिल्ली छह है और ट्रायंगल 8 बनाना है, कैसे बनाएंगे? माचिस का तिल्ली मैं लाता हूं, लाता क्या हूं, इससे भी बन जाएगा, बना के दिखाओ। माचिस का तिल्ली 6 है और ट्रायंगल 8 बनाना है, कैसे बनाओगे? माचिस का तिल्ली, सोचो ये 5 क्लास का क्वेश्चन है यार, नहीं बना यार। तो पहले ये तीन तिल्ली को ऐसे रख दो, एक ट्रायंगल है, अगला तीन तिल्ली को ऐसे रख दो, देखो 8 बना, गिन देता हूं, 1 2 3 4 5 6। और कलर को थोड़ा सा चेंज करके अब हम बात करेंगे, एक आपका ये वाला है, है ना? तो ये वाला हो गया सात, आ, ये हो गया आपका आठ। समझ में आया? तो छह तिलियां से आठ ट्रायंगल बन सकते हैं। कैसे बन सकता है? क्लियर हो गया? एक प्रश्न और देता हूं, एक प्रश्न और देता हूं। अगर छत पर तुम खड़े हो और छत पर बागान लगाना चाहते हो तो फूल का पेड़ की संख्या कितनी होगी? यदि मैं खड़े देखूं, यानी कहने का सेंस जिधर से देखूं मुझे पांच पेड़ नजर आए। कितना पेड़ नजर आए? पांच पेड़ नजर आए। तो पेड़ों की मिनिमम संख्या कितनी होगी? तो मिनिमम, मिनिमम संख्या होगी उन्नीस। गौर से देखो, उन्नीस पेड़ बनेगा। आप हमारी video क्यों देखोगे, ये प्रश्न उठता है। देखो, एक पेड़ यहां लगा दो, दूसरा पेड़, तीसरा पेड़, चौथा पेड़, पांचवा पेड़, ठीक है जी। अगला यहां छठा पेड़, सातवां पेड़, आठवां पेड़, नौवां पेड़, दसवां पेड़, ग्यारहवां पेड़, बारहवां पेड़। अब यहां पर ये तेरहवां पेड़ ये लगा हुआ है, चौदहवां पेड़। अब तो ये वाला यहाँ पर पंद्रहवां पेड़ और ये यहाँ सोलहवां पेड़। अब तुम देखने की प्रयास, यहाँ पर ये सत्रहवां पेड़, यहाँ पर अठारहवां पेड़ और एक बीच में लगा दो ये उन्नीसवां पेड़। जिधर से देखो, देखो पांच पेड़ नजर आ रहा है, गौर से देखो। यहां से अगर कोई देखने की प्रयास करे, देखो पांच पेड़ नजर आ रहा है। ऐसे देखेगा पांच पेड़ नजर आ रहा है, ऐसे देखेगा पांच पेड़ नजर आ रहा है, यहां से भी देखेगा तो पांच पेड़, पांच पेड़, पांच पेड़, यहां से भी पांच पेड़। ये चर्चा करो अपने घरों में, परिवार लोग के बीच में चर्चा करो कि हम creators super 30 का एक परिवार का सदस्य बने हैं जो लॉजिक के हिंदुस्तान पेपर में यूरेका में माथा पच्ची वाला मैं ही हूं। तो इस टाइप के क्वेश्चन को करो, दिमाग को तुम्हारा खुलेगा। जैसे दो हमने यहां पर दिमाग खोलने के लिए मैंने प्रश्न दिया, एक दिया आपके पास तिल्ली की संख्या कितना था, छह, ट्रंगल कितना बनाना था, बना कि नहीं बना। मैंने आपको दूसरा प्रश्न दिया कि आपको छत पर बगान लगाना है, पेड़ों की मिनिमम संख्या कितनी होगी कि खरी या परी जिधर से देखे तो पेड़ की संख्या पांच नजर आए, उसको भी आपने नहीं किया। इसलिए ये video को आप लोग बिल्कुल अच्छे से देखें, क्योंकि आपको थ्योरी के साथ साथ प्रॉब्लम तो करवा ही देता हूं और प्रत्येक दिन एक नया क्वेश्चन देता हूं जो तुमको सोचने से मजबूर कर देगा, तुम खुद क्रिएटर बन जाओगे। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार।